Hello friends, welcome to SSC crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो SSC CHSL 2020 का एग्ज़ाम जब से पोस्टपोन्ड हुआ है तो बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में ये विचार आ रहा है कि वापस से री एग्ज़ाम ये कब होगा। ठीक है, तो जो इस वक्त देश का प्रेजेंट सिचुएशन है उसको देखते हुए और जिस तरीके से केसेस आ रहे हैं उसको देखते हुए मैं इस वीडियो में अपना प्रेडिक्शन आपको बताने जा रहा हूं कि कब आपके एग्ज़ाम हो सकते हैं। और मेरे हिसाब से बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे जो मेरे बातों से इत्तेफाक रखते होंगे और उनको भी लगता हो कि हाँ इस टाइम पे जो है एग्ज़ाम हो सकता है। ओके, तो देखिए लाइव अपडेट की बात करें तो इस वक्त लाइव अपडेट आप देखेंगे तो एक करोड़ पचास लाख से भी ज़्यादा केसेस हो चुके हैं भारत में, जिसमें से एक लाख एटी फोर थाउजेंड जो है इतने लोगों की मौत हो चुकी है और वन करोड़ थर्टी फोर लाख से ज़्यादा लोग रिकवर्ड हो चुके हैं। ये लाइव अपडेट है इस वक्त का। और अगर मैं केसेस की बात करूं तो देखिए एक अप्रैल में अगर ये अगर ग्राफ अगर आप देखेंगे एक अप्रैल को ये ग्राफ ऐसे था, इस वक्त एक अप्रैल को 81,000 ही केसेस थे, लेकिन धीरे धीरे ये ग्राफ ऐसे जा चुका है, ऐसे बढ़ रहा है। जहां पर सेवनटीन्थ को जो थे वो दो लाख पचहत्तर हज़ार केस आए सिर्फ एक दिन में। फिर आप एटीन्थ में जाएंगे तो वहाँ पर दो लाख अस्सी, फिर नाइनटीन्थ को दो लाख नाइन्टी के करीब, और 20 अप्रैल को जो यानी कि कल तक का जो अपडेट है उसके अकॉर्डिंग दो लाख चौरानवे हज़ार जो है इतने केसेस आए हैं सिर्फ एक दिन में। तो आप समझ सकते हैं कि केसेस जो हैं डे बाय डे बढ़ते ही जा रहे हैं। तो मई में मेरे अकॉर्डिंग ये सबसे ज़्यादा केसेस होंगे, बूम पर ये ग्राफ होगा। जो ये ग्राफ आप देख रहे हैं इस तरीके से जो ये कंटिन्यूअसली ऊपर जा रहा है, मई में ये एकदम यहाँ पे होगा, पिक पे होगा। तो उस वक्त में तो एग्ज़ाम का कहीं से कोई संभावना ही नहीं बन, बन रहा है, क्योंकि लोग पहले सिर्फ न्यूज़ में सुन रहे थे कि हाँ केसेस आ रहे हैं। अब लोगों के कॉलोनी में बगल अगल वहाँ से रिलेटिव्स यहाँ से भी न्यूज़ आ रहे हैं कि लोग अफेक्ट हो रहे हैं। तो इस सिचुएशन में तो अगर एग्ज़ाम होगा भी तो स्टूडेंट नहीं जाएंगे। तो मई में तो कहीं से कोई संभावना ही नहीं है कि आपका एग्ज़ाम होने वाला है। बात करें जून में तो जून तक तो कंप्लीट लॉकडाउन हो चुका होगा, ये निश्चित आप मान के चलिए। अगर सरकार लॉकडाउन नहीं लगाई तो म-, मतलब पब्लिक ही आपको लॉकडाउन लगा लेंगे, क्योंकि अब लोगों के अंदर डर हो चुका है कि पहले तो लोग सिर्फ अफेक्ट हो रहे थे, अफेक्टेड उससे हो रहे थे केसेस, फिर रिकवर्ड भी हो जा रहे, अब लोगों की मौत भी हो रही है। तो इससे थोड़ा सा डर का माहौल पूरा मार्केट में बना हुआ है। तो जून में भी कहीं से कोई एग्जाम होने का संभावना तो है नहीं, लेकिन जुलाई आते आते तक जो है ये जो ग्राफ ऐसे जो चढ़ा था और मई में जहां पीक था, तो जुलाई से थोड़ा कम आपको दिखेगा। जुलाई से भी आपको और कम होता हुआ जाएगा, क्योंकि लोग इतने जागरूक हो चुके होंगे और ऐसे भी एक मई से जो है 18 साल से जितने उम्र वाले हैं उनको वैक्सीन अब दिया जाएगा। ठीक है, तो ये दूसरा चरण है आपको वैक्सीन का। पहले चरण में जितने भी बड़े लोग थे 40 प्लस 45 प्लस उनको वैक्सीन दिया गया, अब 18 प्लस से ऊपर वाले। तो जुलाई आते आते तक आप देखेंगे कि बहुत सारा सिचुएशन जो है वो रिकवर्ड हो चुका होगा।
और अगर मैं अपनी प्रेडिक्शन की बात करूं तो अगस्त में जो है हो सकता है कि आपका एग्ज़ाम लास्ट अगस्त होते होते तक, नहीं तो सितंबर तो निश्चित है आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। तो आपको क्या लगता है, आप क्या सोचते हैं मेरी बातों से, इन जो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, आपको क्या लगता है कि एग्ज़ाम कब हो सकता है, या इसके बाद भी जो है एग्ज़ाम आपका होगा सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, जो भी चीज़ आप सोचते हैं कमेंट आप ज़रूर करेंगे। लेकिन ये बात तो तय है कि ये कोरोना की वजह से कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स का बहुत ज़्यादा लॉस होगा, निश्चित बात है। तो अच्छा यही है कि अभी जितने भी वैकेंसीज आएंगे उन सब में आप अप्लाई कर देंगे और उसके बाद जो है कंटिन्यूअसली आप एग्ज़ाम देंगे जब ये सिचुएशन ठीक हो जाएगा, ये पेंडेमिक सिचुएशन थोड़ा जब नॉर्मल होगा उस वक्त में आप सब एग्ज़ाम दे देंगे। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल the best.